सभी व्यूअर्स को नमस्कार। यह Engineertofarmer ब्लॉगिंग चैनल है, जो kisan mitra यूट्यूब चैनल का ही एक सब चैनल है, जिस पर हम ब्लॉग से रिलेटेड वीडियोस पोस्ट करते हैं। यानी हमारी डेली एक्टिविटीज़, हम फार्म में कैसे काम करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं, उससे रिलेटेड ही वीडियो इस चैनल पर डाली जाती है। आज की वीडियो रिलेटेड रहेगी कि dragon fruit के लिए OFF SEASON Production के लिए हम लाइटिंग अरेंजमेंट किस हिसाब से कर सकते हैं, या इसका सही करने का एक तरीका क्या है। वियतनाम के अंदर में dragon fruit की फार्मिंग लार्ज स्केल में हो रही है और वो 12 महीने प्रोड्यूस करते हैं, यानी OFF SEASON Production भी वो लेते हैं। ये प्रोडक्शन कैसे लिया जाता है, वाकई ही इसका करने का तरीका क्या है, किस समय पे हमें लाइटिंग ग्लो करनी होती है, कब ये लाइटिंग चलाई जाती है, कितने समय के लिए जलाई जाती है, कौन से ये बल्ब रहते हैं, क्या इनका डिस्टेंस रहता है, इसके बारे में कंप्लीट आपको जानकारी दी जाएगी। इस वीडियो में आपको वियतनाम में अभी इनकी प्रैक्टिस कैसे है, ये लोग कैसे मैनेज करते हैं, यानी इसे लगाते कैसे हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर ये OFF SEASON Production एकदम नया है। हम इस खेती में जब जस्ट हमने अभी शुरुआत ही की है, एक तरह से आप ये समझ सकते हैं। और वियतनाम जहां इस खेती में एक महारत हासिल कर चुका है, जो सभी को पता है। ये लोग OFF SEASON Production भी लेते हैं और साल के 12 महीने ये एक्सपोर्ट करते हैं। लगभग 50,000 हेक्टेयर भूमि पे dragon fruit की फार्मिंग हो रही है वियतनाम के अंदर अभी। और ये इतना अच्छे से कैसे मैनेज कर रहे हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी अपील है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम आपके लिए इस तरह का कंटेंट लाते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
अभी यहाँ OFF SEASON Production के लिए इनकी तैयारियाँ चालू हो चुकी हैं। यानी आप जो देख पा रहे हैं वीडियो में, ये वायर्स को यहाँ पे भी फील्ड के अंदर फैला रहे हैं। और वायर्स को फैलाने के लिए थोड़ा रस्सियाँ यूज़ करते हैं, मीन्स इसको होल्ड करने के लिए, ताकि इसके ऊपर लोड ना पड़े, क्योंकि इसके ऊपर बल्ब भी लगने वाले हैं और वैसे भी सैक करेगा तो काफ़ी लोड हो जाता है। तो उसको एज ए स्ट्रेंथ के रूप में सीधा खींचने की बजाय ये यहाँ आप देख पा रहे हैं, यहाँ रस्सियाँ यूज़ की हैं ताकि ये वायर को होल्ड कर सके, क्योंकि बल्ब का भी वेट आएगा और उनको बांधने के लिए भी आसान हो जाता है। इस तरह के ये होल्डर्स यूज़ करते हैं यहाँ पे। ये नॉर्मली जो होल्डर रहते हैं, जो सी एफ एल बल्ब हमारे यहाँ इंडिया के अंदर पहले आते थे, उनको होल्ड करने के लिए इस तरह के होल्डर यूज़ करते हैं। और इसके अंदर छोटी-छोटी पिन यूज़ करते हैं। ये छोटी पिन किस काम आती है? ये वायर के अंदर इस तरह से इसमें छेद कर देते हैं इन पिन के माध्यम से, ताकि इजी हो जाता है, क्योंकि इतने बड़े स्केल में करना और एक कम समय में करना ये इनके लिए आसान हो जाता है।
लगाने के लिए। तो इस तरह से ये पिन का यूज़ करते हैं यहाँ पे, ना कि हमारी तरह वायर को काट के या फिर पर्टिकुलर जॉइंट करें, क्योंकि इनको रेगुलर यूज़ करना होता है। एक सीज़न ख़त्म हुआ तो फिर दूसरे सीज़न के लिए तैयारी चालू हो जाती है, तो इनके लिए काफ़ी आसान हो जाता है। इसमें थोड़ा रिस्क यहाँ ये बढ़ जाता है कि नाइट के समय पे अगर रेनफॉल होती है और आप फील्ड में जाते हैं तो यहाँ शॉक का थोड़ा इशू हो जाता है, तो इसको भी ये लोग कवर कर लेते हैं। वो कैसे करते हैं हम आपको आगे उसमें दिखाएंगे, या फिर ये कॉमन चीज़ें हैं, ये तो आप भी इसको कर सकते हैं, या तो आप टेप लगा सकते हैं या फिर प्लास्टिक की बोतल कट करके वो भी लगा सकते हैं, ताकि इसके अंदर पानी ना घुसे और शॉक का इशू ना बने। यहाँ जो बल्ब यूज़ कर रहे हैं, यहाँ सी एफ एल बल्ब यूज़ किए जा रहे हैं, यानी कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप जो इंडिया के अंदर काफ़ी पहले आते थे। ये बीस वाट का बल्ब है यहाँ पे। इसको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, यानी एल ई डी बल्ब भी यूज़ कर सकते हैं आप, वो नौ वाट का यूज़ कर सकते हैं। अगर सी एफ एल यूज़ कर रहे हैं तो बीस से तेईस वाट का सी एफ एल बल्ब यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप फिलामेंट बल्ब यूज़ कर रहे हैं जो पहले आते थे हंड्रेड वाट के बल्ब्स रहते हैं, वो इनकी रिकमेंडेशन ये है कि फोर्टी वाट का बल्ब यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें क्या है इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन ज़्यादा हो जाता है, तो एलईडी बल्ब को सुपीरियर बताया गया है इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन के मुकाबले में। लेकिन यहाँ वियतनाम के अंदर इनको कुछ सब्सिडी मिलती है, गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिलता है, तो यहाँ ये सी एफ एल बल्ब भी यूज़ करते हैं, फ्लोरोसेंट बल्ब भी यूज़ करते हैं और एलईडी भी। जैसा किसान रहेगा उस हिसाब से, मीन्स अगर किसान इसको बियर कर सकता है एलईडी बल्ब की कॉस्ट को, तो वो एलईडी बल्ब भी यूज़ करता है। इसमें क्या होता है, लोड थोड़ा बढ़ने की वजह से, मान लीजिए आप फिलामेंट बल्ब यूज़ कर रहे हैं हंड्रेड वाट हंड्रेड वाट के, तो उसमें क्या रहती है आपकी वायर की थिकनेस बढ़ जाती है, क्योंकि उसमें लोड बढ़ जाता है, तो उस हिसाब से आपकी कॉस्ट कहीं ना कहीं बात उतनी ही पड़ जाती है। लेकिन जो पहले के फार्मर्स हैं जो इसको रेगुलर यूज़ कर रहे हैं फिलामेंट बल्ब, तो वो मोस्टली फिलामेंट बल्ब यूज़ करते हैं। लेकिन अभी धीरे धीरे ट्रेंड चेंज हो रहा है, अभी ये सी एफ एल की तरफ जा रहे हैं और इम्प्लीमेंट करके अभी एलईडी बल्ब भी लगा रहे हैं। जैसे कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं, यहाँ एलईडी बल्ब लगाए जा रहे हैं। यहाँ सोफरी ने जब जब हमने सोफरी में विजिट किया तो वहाँ भी रिकमेंडेशन अलग अलग थी। यहाँ आप देख रहे हैं कि अभी शाम के समय टेस्टिंग पर्पज़ से इन्होंने ये ग्लो करके देखा है, ये सी एफ एल बल्ब है, बीस वाट के बल्ब है, जो एलईडी के मुकाबले में काफ़ी कॉस्ट कम होती है। तो यहाँ इन्होंने सी एफ एल बल्ब्स को यूज़ किया हुआ है। रेगुलर बेसिस पे अगर आप तीनों को इम्प्लीमेंट करके देखते हैं तो उसका रिजल्ट अलग आता है। अगर एलईडी बल्ब यूज़ करेंगे तो उसका रिजल्ट अलग आता है। वो डाटा हम आपको जब सोफरी हमने विजिट किया था वो भी अभी आपको वीडियो के अंदर में दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे और एक्सप्लेन भी करने की कोशिश करेंगे कि हमने वहाँ क्या सीखा, क्या जाना, ताकि आपके पास सेम डाटा आ सके।
ये बल्ब कुछ समय के बाद ग्लो करने के बाद में इस तरह का बर्ड फॉर्मेशन चालू हो जाता है। मीन्स फ्लावरिंग स्टेज से पहले ये बर्ड्स आने चालू हो जाते हैं। इन बर्ड्स को ये पूरा नहीं रखते, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि एक लीफ के ऊपर में आठ आठ दस दस के करीब में बर्ड्स आ चुके हैं। ये फ्लावर बर्ड्स है, फ्रूटिंग बर्ड्स। तो उसको सभी को नहीं रखा जाता, थिनिंग की जाती है। कितना बर्ड्स आपको वाकई में रखना चाहिए वो आपको हम आगे वीडियो में बताएंगे। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि जॉइंट्स पे कई बार बारिश आती है तो लीकेज होने के कारण, शॉक लगने के कारण की संभावना हो जाती है कि नाइट टाइम में अगर बारिश हुई तो वो उस समय पे इसको कंट्रोल करने के लिए या तो आप रैपिंग कर सकते हैं या फिर प्लास्टिक की बोतल से इसको कवर कर सकते हैं ताकि पानी इसके अंदर ना जाए जॉइंट्स पे जहाँ बल्ब लटके हुए हैं, क्योंकि इन्होंने पिन मार के उसके अंदर में यहाँ पे बल्ब लटकाए हुए हैं। तो आप टेप भी लगा सकते हैं, इंसुलेशन टेप, और या फिर इस तरह की बोतल से भी अरेंजमेंट कर सकते हैं। ये थोड़ा कॉस्ट को कम करने की पूरी कोशिश करते हैं, क्योंकि एक बार टेप यूज़ की फिर उतारेंगे फिर वो वेस्ट हो जाती है। तो ये प्लास्टिक बोतल ये रेगुलर यूज़ कर सकते हैं, इसको एक बार यूज़ किया फिर दोबारा यूज़ कर लेते हैं। ये नाइट टाइम का एक व्यू है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फ्लावर भी अभी ओपन हो चुके हैं। फ्लावर ओपन होने के कितने समय के बाद ये लाइटिंग बंद कर देते हैं वो डाटा भी हम आपको अभी शेयर करने वाले हैं। यहाँ अभी का आप व्यू देख पा रहे हैं, हर एक लाइन के अंदर में एक सेम डिस्टेंस के अकॉर्डिंग इन्होंने बल्ब लग, लगाए हुए हैं। ग्राउंड सरफेस यानी ज़मीन के स्तर से कितनी ऊंचाई पे ये बल्ब लगना चाहिए और बल्ब से बल्ब की दूरी क्या होनी चाहिए, वो डाटा अभी हम आपके साथ में शेयर कर रहे हैं। जहां हमने सोफरी विजिट किया वहां हमने क्या डाटा कलेक्ट किया ये आप देख सकते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले ले सकते हैं, वीडियो को पोस्ट करके ये स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जब फ्लावरिंग ओपन होने ओपन होने के समय पे जब लाइटिंग ग्लो की जाती है तो नंबर ऑफ़ लाइट कितनी रखी जाती है, यानी अगर आप अक्टूबर से नवंबर के बीच में अगर यहाँ OFF SEASON के लिए तैयारी कर रहे हैं तो फिर लाइटिंग आपको 1100 से 1200 लाइट रखनी पड़ेंगी। ये पर हेक्टेयर का एक डाटा है। और लाइट कितने समय के बाद जलानी है, रात को 8 बजे से लेके सुबह 5 बजे तक ये लाइट जलाई जाती है कंटिन्यू 15 से 20। ज़मीन के स्तर से लाइट का जो ऊंचाई है वो कितनी होनी चाहिए, वो एक मीटर से यानी 1100 एम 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 तक आपकी ये ऊंचाई होनी चाहिए। ज़मीन से बल्ब की जो ऊंचाई है वो एक मीटर से 1.1 मीटर तक होती है। और लाइट से लाइट की जो दूरी है यहाँ ढाई मीटर से तीन मीटर की दूरी रखी जाती है। दूसरा जो ये एक सीज़न ये लेते हैं, ये लेते हैं नवंबर से जनवरी के बीच का।
यहाँ पे जो आप डाटा देख पा रहे हैं, नवंबर से जनवरी के जो बीच का समय है उसमें अठारह सौ अठारह सौ से लेके 2000 लाइट पर हेक्टेयर लगाई जाती है। वो इतनी नंबर ऑफ़ लाइट क्यों बढ़ गई? क्योंकि इस समय पे डे लाइट कम हो जाता है, इसकी वजह से ये लाइटें बढ़ जाती हैं। यहाँ भी आपको आठ बजे से लेके सुबह पाँच बजे तक पंद्रह से बीस दिन के लिए ये लाइट ग्लो की जाती है। डिस्टेंस भी सेम है, एक मीटर से वन पॉइंट वन मीटर का। और यहाँ लाइटिंग का डिस्टेंस यहाँ कम कर दिया गया गया है। यहाँ डेढ़ मीटर से दो मीटर के बीच में डिस्टेंस रखा है, जो पहले आपका ढाई से तीन मीटर था। यानी डे लाइट कम होने का असर आप देख पा रहे हैं डाटा पे भी, और आपका इसमें नंबर ऑफ बल्ब्स भी बढ़ रहे हैं और डिस्टेंस भी कम हो गया है। यानी डेढ़ मीटर से दो मीटर के बीच में आपने बल्ब लगाए हैं और वो भी 1800 से 2000 बल्ब लगाए हैं पर हेक्टेयर। यहाँ आप लाइट अलग-अलग तरह की लाइटें यूज़ कर सकते हैं। अगर आप एलईडी बल्ब यूज़ करते हैं, यानी 9 वाट का 9 वाट का वाला एलईडी बल्ब यूज़ करते हैं, या फिर सीएफएल यूज़ करते हैं 20 से 23 वाट की, या फिर आप फिलामेंट बल्ब बयालीस वाट से लेके 50 वाट के बीच का बल्ब यूज़ करते हैं, तो आपके नंबर ऑफ़ लाइट्स इतनी रहेंगी। इसमें सिर्फ अंतर इतना आ जाता है कि इनकी लाइट का खर्चा आपका बढ़ जाता है, यानी 9 वाट का थोड़ा कम रहता है और फ्लोरोसेंट बल्ब का 20 से 23 वाट का थोड़ा अलग रहता है, यानी कम थोड़ा उससे ज़्यादा रहेगा। और यहाँ फिलामेंट बल्ब का यानी 42 से 50 वाट का थोड़ा खर्चा ज़्यादा आता है। तो यहाँ डाटा में ये थोड़ा डिफरेंस आ जाता है। अभी आप जो डाटा देख पा रहे हैं ये OFF SEASON Production का ही डाटा है, सीज़न का, फ्लावरिंग ओपन होने का। यानी लाइटिंग आप 15 से 20 दिन तक ग्लो करते हैं, उसके 3 से 5 दिन के बाद बड फॉर्मेशन चालू हो जाता है, 21 दिन के बाद फ्लावर ब्लूम होता है और उसके बाद में आपकी पोलिनेशन की प्रोसेस होती है 3 दिन, और उसके बाद में 28 दिन के बाद में आपका फ्रूट पक के रेडी हो जाता है। इसके बाद की जो प्रोसेस रहती है वो रहती है थिनिंग की, यानी कितने बर्ड्स आपको रखने हैं, क्योंकि बर्ड फॉर्मेशन तो काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे आपके, लेकिन आपको 7 से 14 दिन के बाद में सिर्फ एक ही ही, ही बर्ड आपको यूज़ रखना है। मीन्स काफ़ी सारे बर्ड्स निकल जाते हैं एक एक लीफ के ऊपर, तो वो सबको आपको तोड़ देना है और उसमें से सिर्फ एक ही बर्ड रखना है ताकि आपके फ्रूट का साइज़ इम्प्रूव हो स-, हो सके। अभी आप यहाँ देख सकते हैं, अगर 15 से 20 दिन लाइट ग्लो ना किया जाए उस कंडीशन में क्या है, अगर आप 7 दिन पर लाइट ग्लो करते हैं उसके बाद लाइट बंद कर देते हैं, या फिर 14 दिन के बाद लाइट बंद कर देते हैं, या फिर 18 दिन के बाद लाइट बंद कर देते हैं, तो क्या असर होता है? तो असर आपके सामने में है।
तो बर्ड्स का साइज़ आपका छोटा बड़ा हो सकता है इस हिसाब से, तो मीन्स सात दिन, चौदह दिन और अठारह दिन का फॉर्मेशन के बाद का।
अगर आप 25 दिन के आसपास रखते हैं तो इस तरह के आपको फ्लावरिंग के बर्ड्स दिखाई देंगे, मीन्स ब्लूम होने से पहले के।
और ब्लूम होने के बाद वो इस तरह से आपको अपने फील्ड में दिखाई देंगे। यानी आपको पता चल गया है यहाँ सात दिन अगर आप लाइट जला के बंद करेंगे तो क्या असर होगा, चौदह दिन रखेंगे तो क्या असर होगा, और अठारह दिन के बाद अगर लाइट बंद करते हैं तो क्या होगा। लेकिन इनकी रिकमेंडेशन यही है कि पंद्रह से लेके बीस दिन तक आपको मिनिमम ग्लो करनी है, उसके बाद ही आप अच्छे से फ्रूटिंग ले पाएंगे, नहीं तो फिर आपके बर्ड्स छोटे रहेंगे, ड्रॉपिंग होगा या फिर वो पर्टिकुलर साइज़ नहीं पकड़ेगा।
इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है, हमारा काम अगर आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ में नई वीडियो में, और कोशिश करते हैं कि आगे आने वाली जो वीडियो रहेगी इससे ज़्यादा और इन्फॉर्मेटिव रहेगी, जिससे हमारे किसान भाइयों को कहीं ना कहीं इससे थोड़ा बहुत फ़ायदा हो सके, या फिर जो इंडिया के बाहर इम्प्लीमेंट हो रही हैं जो चीज़ें, वो कोशिश करने, हमारी पूरा एफर्ट यही रहता है कि इंडिया के अंदर भी हमारे Farmer वो चीज़ इम्प्लीमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ इस खेती में हम उठा पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में। वीडियो देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।